Hey friends, click this subscribe button and press this bell to watch my latest videos daily. Hello friends, welcome to my YouTube channel ViaNet Health. मैं हूं आपके साथ भव्या। तो आज की इस Health वीडियो में मैं आपको बताऊंगी चीनी राखियां बिगाड़ रही हैं सेहत। बाजार में चीन का जलवा कायम है। चीन से तैयार राखियां तो नहीं आ रही, पर वहां से आने वाले कच्चे माल से स्थानीय स्तर पर राखियां तैयार की जा रही हैं। यही राखियां इन दिनों बाजार में छाई हुई है। चीन से आने वाले उत्पादों में टेडी बियर, लाइट वाले प्लास्टिक के छोटे खिलौने, रंग बिरंगे प्लास्टिक और कच्चे धागे, प्लास्टिक के मोती, मूंगा, शीशा और ऐसे ही कई दूसरे उत्पाद शामिल हैं। इन्हें तैयार करने में कई तरह के हानिकारक रसायनों का उपयोग किया जाता है। कई रंग भी इसके जहर को और ज्यादा बढ़ा देते हैं। इन्हीं का उपयोग राखियों में किया जा रहा है। बच्चों में राखियां बांधने और बंधवाने का ज्यादा शौक होता है। इन रसायनों का बच्चों पर ही जल्दी प्रभाव पड़ता है। त्वचा के साथ ही खाने पीने की चीजों के साथ ये बच्चों के पेट तक पहुंच जाते हैं। ये रसायन छोटे बच्चों के लिए जहरीले साबित हो सकते हैं। पहले राखियों में सूत के धागों, कागज, मोटी पॉलीथीन और फोम का उपयोग किया जाता था। इसके बाद विभिन्न तरह की लकड़ी, तुलसी, चंदन और ऐसी ही कई चीजों का चलन बढ़ा, पर आजकल प्लास्टिक का चलन ज्यादा है। तो अगर ऐसे में आपके बच्चों को जी मचलाना, उल्टी, दस्त, बुखार या ऐसी ही कोई समस्या दिखाई दे तो तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। लोगों को चाहिए कि राखी की खरीदारी करने से पहले वह ये संतुष्टि कर लें कि वह बच्चों के स्वास्थ्य के लिए घातक साबित ना हो। बच्चों के स्वास्थ्य की दृष्टि से ही चीन से प्लास्टिक के सभी तरह के खिलौने के आयात कर बंदिश है। तो आज की इस Health वीडियो में हमने जाना कि बाजार में बिकने वाली चीनी राखियां कैसे हमारी सेहत के लिए हानिकारक हो सकती है। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Till then, eat healthy and stay fit. Thank you.